Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में। आज की वीडियो जन्माष्टमी 2021 29 या 30 अगस्त, पूजा का शुभ मुहूर्त, व्रत पारण का समय, व्रत के पांच जरूरी नियम। हिंदू धर्म के अनुसार जन्माष्टमी भाद्रपद महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाते हैं। जन्माष्टमी का पर्व भगवान श्री कृष्ण जी के जन्म के उत्सव के रूप में मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष के अष्टमी को मध्यरात्रि को हुआ था। कृष्ण जन्माष्टमी को कृष्णाष्टमी, गोकुलाष्टमी, अष्टमी रोहिणी, श्री कृष्ण जयंती और श्री जयंती के नाम से भी जाना जाता है। मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने रोहिणी नक्षत्र में जन्म लिया था, इसलिए यदि अष्टमी तिथि के दिन रोहिणी नक्षत्र होता है तो यह एक काफी शुभ और विशेष संयोग माना जाता है। साल 2021 में जन्माष्टमी का पर्व 30 अगस्त सोमवार के दिन मनाया जाएगा। आज इस वीडियो में हम आपको साल 2021 जन्माष्टमी पर्व की तिथि, शुभ मुहूर्त, महत्व और पूजा विधि के बारे में बताएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जन्माष्टमी व्रत के महत्व के बारे में। सनातन धर्म में जन्माष्टमी पर्व का अपना एक विशेष महत्व होता है। इस तिथि पर भगवान श्री कृष्ण के भक्त विधि विधान से पूजा और उपवास रखते हैं। मान्यता है कि इस दिन पूरे श्रद्धा भाव से पूजा करने से भगवान सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। इस दिन भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप की पूजा की जाती है। वे जातक जिनकी कुंडली में चंद्रमा कमजोर होता है, उनके लिए यह व्रत करना बेहद ही फायदेमंद होता है। इसके साथ ही संतान प्राप्ति के लिए भी यह व्रत करना बहुत ही अच्छा होता है। मान्यता है कि अविवाहित लड़कियां जन्माष्टमी के दिन व्रत रखकर कान्हा जी को झूला झुलाती हैं तो उनके विवाह के शीघ्र योग बनते हैं। अब बात करते हैं कृष्ण जन्माष्टमी व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। साल 2021 में जन्माष्टमी का व्रत 30 अगस्त सोमवार के दिन रखा जाएगा। अष्टमी तिथि का आरंभ होगा 29 अगस्त रविवार को रात्रि ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर। अष्टमी तिथि समाप्त होगी 30 अगस्त सोमवार को रात्रि एक बजकर उनसठ मिनट तक। रोहिणी नक्षत्र का प्रारंभ होगा 30 अगस्त को सुबह छह बजकर उनचालीस मिनट पर। रोहिणी नक्षत्र का समापन होगा 31 अगस्त को सुबह नौ बजकर चौवालीस मिनट पर। पूजा का शुभ मुहूर्त 30 अगस्त की रात को ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से बारह बजकर चौवालीस मिनट तक। मुहूर्त की कुल अवधि 45 मिनट की है। अब जानते हैं कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा विधि के बारे में। वे भक्त जो जन्माष्टमी का व्रत लेना चाहते हैं, वे प्रातः काल स्नान करने के बाद सभी देवी देवताओं को प्रणाम कर व्रत का संकल्प लेकर व्रत प्रारंभ करें। प्राचीन मान्यताओं के अनुसार यह व्रत रात्रि 12 बजे के बाद ही खोला जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप यानी लड्डू गोपाल की पूजा की जाती है। पूजा के लिए चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं। उसके बाद भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप को किसी स्वच्छ पात्र में रखें। फिर उन्हें पहले पंचामृत और उसके बाद गंगा जल से स्नान कराएं।
स्नान कराने के बाद उन्हें सुंदर वस्त्र पहनाकर उनका श्रृंगार करें। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण को झूला झुलाएं और रोली अक्षर से तिलक करें। इसके बाद धूप दीप आदि दिखाएं। श्री कृष्ण के पूजन के साथ ही देवकी, वासुदेव, बलदेव, यशोदा और लक्ष्मी जी इन सभी का विधिवत पूजन करें। भगवान श्री कृष्ण को मिष्ठान और उनकी प्रिय चीजों जैसे माखन मिश्री से भोग लगाएं। भोग लगाने के बाद गंगा जल अर्पित करें। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण की आरती गाएं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। आगे की ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.